हेलो एवरीवन तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेथी का पराठा की रेसिपी। मेथी का पराठा कैसे बनाएँ? तो इसके लिए सबसे पहले मैंने मेथी को धो के उसको बारीक काट के पैन में डाल दिया। उसमें डालने के बाद मेथी मेथी डालने के बाद उसमें डाल देंगे नमक, हल्दी धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर डाल के इसे इसके जब पानी जब सूख जाए तब तक इसे पकाना है मेथी को। ठीक है, और थोड़ा सा फिर गरम मसाला भी डाल देंगे इसमें, ठीक है। ऐसे करने से क्या होता है ना कि तीतापन नहीं लगता है। और अभी मैंने यहाँ पे पराठे के लिए डो तैयार कर रही हूँ तो मैंने इधर तीन कप गेहूँ का नॉर्मल आटा जो होता है वो लिया है, अजवाइन डाला, थोड़ा सा नमक डाल दिया और मसालों में हल्दी, चाट मसाला, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर लेंगे और इसे गेहूँ के आटे में डाल देंगे, ठीक है। और उसके बाद डाल देंगे यहाँ पे कद्दूकस किया हुआ अदरक और लहसुन लहसुन, ठीक है। आप चाहो तो हरी मिर्च भी डाल सकते हो, लेकिन मेरे, मैं अपने बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैंने हरी मिर्च को स्किप किया है, आप चाहो तो डाल सकते हो। और फिर यहाँ पे, फिर मैंने यहाँ पे पका हुआ जो मेथी है उसे डाल के आटे के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे, ठीक है। ये देखो, ये ऐसे मेथी पकाने से क्या होता है कि इसका जो कड़वापन होता है ना वो दूर हो जाता है। उससे क्या होता है कि आपके बच्चे खा पाते हैं। तो ऐसे डायरेक्ट हम काट के बनाते हैं तो क्या होता है, थोड़ा सा तीतापन लगता रहता है। तो इससे बच्चे बोलते हैं कि नहीं, मुझे नहीं खाना, थोड़ा तीता लग रहा है। तो इसके लिए मैं इस ऐसे मेथी के पराठा बनाना प्रेफर करती हूँ। तो देखो यहाँ पे मैंने आटा लगा लिया है, ठीक है। और इसके आटा लगाने के बाद उसे दस मिनट तक मैंने छोड़ दिया था। उसके बाद अभी चलो बनाते हैं मिलके मेथी का पराठा, गर्मा गर्म मेथी का पराठा। तो आटा का एक लोई ले लेंगे और इसे गोल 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 घुमा के अभी इस, इसके हमें गोल गोल से पराठे बनाने हैं। तो इसे पलोथन में लपेट लिया। अभी हाथों से ही इसे थोड़ा सा घुमा के अभी बेलन की सहायता से इसका पराठा बना लेते हैं। आप चाहे तो गोल बना सकते हो, आप चाहे तो ट्रायंगल में बना सकते हो, वो आपके चॉइस पे है। मैं यहाँ पे गोली बना रही हूँ। तो ये देखो हमारा पराठा बिल गोल बन गया है। अभी इसे डाल देंगे तवे पे। तवे पे डालने के बाद जब एक साइड से जब सिक जाए तो उसे पलट लेंगे। उसके बाद फिर दूसरे साइड से भी अच्छे से जब सिक जाएगा तो इसमें डाल देंगे तेल, घी, आपको जो जिसमें आपको अच्छा लगता है बटर। मैं यहाँ पे तेल यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो घी और बटर भी यूज़ कर सकते हो। और ये देखो हमारा गोल गोल सुंदर सा मेथी का पराठा तैयार हो रहा है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना, आपके बच्चे भी ये पराठा ज़रूर पसंद करेंगे। तो ये हमारा मेथी का पराठा रेडी है, आप लोग भी ट्राई करो। बाय।